नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं फर्स्ट अक्टूबर 2024 के बारे में। 1 अक्टूबर 2024 का ये दिन आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है, कौन-कौन सी वैदिक Remedies आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आप आज के इस दिन को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं, सारी जानकारी देखने को मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले आप सभी को अक्टूबर के इस महीने की बहुत बहुत शुभकामनाएं। फाइनली हम नए महीने में प्रवेश कर रहे हैं और ईश्वर से यही प्रार्थना करते हैं कि ये महीना भी हम सबका बहुत अच्छा जाए, किसी भी तरह की कोई दिक्कत कोई परेशानी हमें ना देखने को मिले। पहला दिन भी कुछ इसी तरह का जाता हुआ नजर आता है। अक्टूबर के इस पहले दिन में आप सभी का एनर्जी लेवल बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिविटी आप सभी को अपने आसपास ज़रूर देखने को मिलेगी। मन में एक बहुत ही ज़्यादा खुशनुमा माहौल आप सभी को देखने को मिलेगा। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं और हर तरह से आज का ये दिन जो है आप अपने लिए, अपने परिवार के लिए, अपने आसपास के लोगों के लिए अच्छा बनाने का प्रयास करें। यही भावना मन में रख करके चलिएगा तो आपके लिए और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में आप सभी के लिए रिकवरी का दिन है। आज का दिन किसी भी तरह की परेशानी से अगर आप जूझ रहे हैं तो वो परेशानी से बाहर निकलने का दिन है। बीमारी अगर आपको कोई परेशान कर रही है, अगर किसी भी तरह से हेल्थ से रिलेटेड इशू से आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, खासकर आज के दिन में हेडेक, माइग्रेन या फिर स्टमक से रिलेटेड इश्यूज अगर आपको परेशान कर रहे हैं तो आज बहुत बड़ी राहत मिलते हुए नजर आएगी। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। आज आप बहुत ज़्यादा रिलीफ महसूस करेंगे और दवाइयों से थोड़ा सा दूरी बना करके रखें तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में आप सभी को परिवार को मिलजुल करके लेकर के चलने की ज़रूरत है। कोई अनबन चल रहा है, कोई परेशानी चल रही है, सॉरी बोल दीजिए, माफ़ी मांग लीजिए, कोई परेशानी नहीं होगी। अपने ईगो को थोड़ा सा डाउन कर लेंगे तो भी आपके लिए अच्छा रहेगा। और आज आप डेफिनेटली आप रिश्तों को बना करके, चीज़ों को अच्छा करके आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे। इस तरह के योग भी अच्छे दिखाई देते हैं। आज एक और महत्वपूर्ण चीज़ यहाँ पर दिखाई देती है। आज के दिन में अगर किसी भी तरह की कोई प्रॉपर्टी को रिलेटेड समस्याएं चल रही हैं या कोई कोर्ट केस चल रहा है, कोई आ, ऐसी चीज़ जो उलझी हुई है प्रॉपर्टी को लेकर के, तो वहां पर बातचीत करके आप चीज़ों को अच्छा कर सकते हैं। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। तो आज कोशिश करें कि प्रॉपर्टी से रिलेटेड चीज़ों में आप बहुत अच्छे रिजल्ट यहां पर देख सकते हैं।
इसी के साथ साथ आज के दिन में आप सभी के पास दो महत्वपूर्ण मौके यहाँ पर देखने को मिलेंगे। पहला मौका, आज के दिन में अगर किसी फ्रेंड के साथ कहीं घूमने का आज मौका मिलता है या फिर आज कहीं सोच रहे हैं कि लंबी दूरी की यात्राएं कहीं पर करें, तो आने वाले समय को लेकर के किसी तरह की ट्रैवल की प्लानिंग को लेकर के आप यहाँ पर कोशिश कर सकते हैं, आपको अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। दूसरा महत्वपूर्ण चीज़, आज अपने काम में अगर आप किसी की मदद मांगना चाहते हैं या किसी की मदद करना चाहते हैं, उसके लिए भी आज आपको बहुत बड़ा मौका मिलेगा। ये भी समय आपको काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव दिखाई देता है। तो इन चीज़ों पर अगर आज आप फोकस करके चलेंगे, आप डेफिनेटली अच्छे रिजल्ट यहाँ पर देखते हुए नजर आएंगे। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आपके लिए बहुत अच्छी रहेंगी। आज दो चीज़ों पर विशेष तौर पर ध्यान रखना है। सबसे पहली चीज़, सुबह उठते ही अपने आप को धन्यवाद दीजिएगा आज के इस दिन के लिए, ईश्वर को धन्यवाद दीजिएगा आज के इस दिन के लिए, और यूनिवर्स को लेकर के थोड़ा सा पॉजिटिव माइंडसेट रखिएगा और अपने दिन की शुरुआत भगवान के आशीर्वाद के साथ, अपने परिवार के आशीर्वाद के साथ शुरू करिएगा। ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज कोशिश करिएगा सुबह सुबह खाली पेट, खाली पेट का मतलब कि ब्रश व्रश करने के बाद, नहाने के बाद, जब भी आप पहला कोई निवाला अपने मुंह में रखते हैं, आप दो में से कोई एक चीज़ लेने की कोशिश करिएगा। या तो अगर आपके घर पे शहद हो तो पहला आप निवाला जो है वो शहद का ले लीजिए, एक बूंद शहद भी काफ़ी रहेगा। अगर शहद अवेलेबल नहीं है तो फिर गुड़ आपके घर पे अवेलेबल होगा ही होगा, गुड़ थोड़ा सा खा लीजिए और अपने दिन की शुरुआत करिए। अगर गुड़ भी अवेलेबल नहीं है तो फिर मेरी रिक्वेस्ट है कि एप्पल खा करके अपने दिन की शुरुआत करिए। इन तीन में से कोई भी एक चीज़ खा करके अपने दिन की शुरुआत करें, ये आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में हनुमान चालीसा का पाठ करना आपको डेफिनेटली फायदा देता हुआ नजर आएगा, तो कोशिश करें हनुमान चालीसा का पाठ करें और अपने दिन की शुरुआत करें, अपने आसपास की सारी नेगेटिविटी को दूर करते हुए नजर आएं, ताकि आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी यहाँ पर ना देखने को मिले। इसके अलावा आज के दिन में आप सभी अपने घर के आसपास कहीं पर भी कोई भी गाय या कुत्ता मिल जाए तो उसे आप कुछ खिला करके ही अपने काम के लिए आगे बढ़ें। जब भी बाहर जाएं और इस तरह से सामने कोई जानवर अगर आपको मिल जाए तो उसे कुछ खिला करके ही आप अपने काम के लिए आगे बढ़ें, यह आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में एंजल नंबर की यहाँ पर बात करें, कौन सा एक नंबर जो आपके लिए बहुत ज़्यादा खास रहेगा, तो आज आपका नंबर जो है ये आपका रहेगा six zero six zero six zero, साठ साठ साठ। ये नंबर बहुत बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नंबर है और आज जब भी मौका मिले इस नंबर को आप रिकॉल करें, इस नंबर को आप याद करें। ये नंबर एक बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी क्रिएट करता हुआ नजर आएगा। ये नंबर आपके आसपास का एनवायरनमेंट अच्छा बनाता हुआ नजर आएगा और आपके अटके हुई चीज़ें, आपके रुके हुए काम या बिगड़ी हुई चीज़ें सही करने में ये नंबर आपकी बहुत ज़्यादा मदद करता हुआ नजर आएगा। और सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़, ये नंबर आज आपको डाउन टू अर्थ रखने की कोशिश ज़रूर करेगा। तो इसीलिए इस नंबर को जितनी बार रिकॉल कर सकते हैं ज़रूर रिकॉल करें, आपको अच्छे परिणाम ज़रूर देखने को मिल जाएंगे।
आज का अफर्मेशन भी आपको बहुत ही सिंपल है, जो कि आपको बोलना है, the nature is supporting me, the time is supporting me, the universe is supporting me and I am ready. ये आपको बोलना है, nature, time and universe supporting me and I am ready. Definitely ये नया महीना है, नए महीने की शुरुआत है और सबका साथ, सबके साथ चलना और सबको साथ लेकर के चलना आपका एकमात्र उद्देश्य होना चाहिए। तो जब आप ये अफर्मेशन भी रिकॉल करेंगे तो आपको बहुत अच्छी रिजल्ट देखने को मिलेंगे, बहुत अच्छी पॉजिटिविटी यहाँ पर देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं यहाँ पर आज के दिन में कौन सी राशि, नंबर और अल्फाबेट के लिए दिन काफी ज्यादा खास रहेगा। राशियों में यहाँ पर बात करें तो आज के दिन में मेष राशि आपके लिए बहुत अच्छा समय यहाँ पर दिखाई देता है। आज के दिन में सिंह राशि आपको भी अच्छे परिणाम मिलते हुए दिखाई देते हैं। तुला राशि आपके लिए काफी ज्यादा फेवरेबल समय, समय रहेगा और इसी के साथ साथ धनु राशि को भी आज अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। इसके अलावा आज के दिन में नंबर्स की यहाँ पर बात करें तो नंबर एक, नंबर दो, नंबर चार और नंबर पांच के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा है। अल्फाबेट्स में देखा जाए तो अल्फाबेट्स में C, F, M, N, Q, S और डब्ल्यू आप सभी को आज अच्छे रिजल्ट जरूर देखने को मिल जाएंगे। आज के दिन में गोल्डन विश टाइम की यहाँ पर बात करें तो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण समय जो रहेगा आज का, ये आपका रहेगा दोपहर दो बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के तीन बजकर पंद्रह मिनट का समय आप सभी के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। इस समय में आप कोई भी काम करें आपको अच्छे परिणाम जरूर जरूर देखने को मिल जाएंगे। आज के दिन में अगर कलर कॉम्बिनेशंस की यहाँ पर बात करें तो आप मैरून कलर का इस्तेमाल आज आप कर सकते हैं, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज ऑरेंज कलर का इस्तेमाल कर सकते हैं, ब्राउन कलर भी आप, आप आज लेकर के चलें, आपको अच्छे परिणाम ज़रूर ज़रूर देखने को मिल जाएंगे। तो ओवरऑल आज का दिन अच्छा है, आज के दिन की एनर्जी अच्छी है और ये छोटे-छोटे उपाय आपको आज और ज़्यादा अच्छा बनाने में आपकी मदद करते हुए नजर आएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। कोई भी चीज़ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहाँ पर कर सकूं। धन्यवाद।